राज्जे हिंग्षा ने फेर शरो भलें राज्जोपाल, हिंग्षा बंद हवा उत्तन तो जोरोरी पोसिबंगेर परिस्तेती गणुत अंत्रों संग भीधाने परीपन थे नीजी गिए देख़ो जाएकाई जाएकाई की परिस्तेती आक्रां तो देशंगे कोथा बोल्बो, एमुँटाई बोलें राज्जोपाल सीवी आनन बोस तिनी परिश्कार बोल्चेन आमी Ground Zero राज्जोपाल होते चाई याकड़े कोड़ अनकोट अपने दे राज्जोपाल होते चाई आमुन ताई बोलेन राज्योपाल सेवि आनन बोज राज्य हिंशा निये फिर सोरोगोन राज्योपाल हिंशा बन्धो हवा उप्ट उन्तो जरोडि पोस्ची मोंगे पोरी स्थिति गोन्त उन्त्व एबं सांगभीधाने पोडिप पोन्थी ताई नीजे गे पोरी स्थिती खोती रैखार कथा बोलचे राज़पाल सेवी आनन बोज जे भावे पॉंचात बोटे राब हो है जेवार उत्तफत होए चे विभी नोई लाका एन ये बहुँ बार शोरोभ होए चे राज़पाल सेवी आनन बोज ये बहुँ भांगोरिगे शेखाने उक जिन्त राज़पाल सेखनकर पोरुट्त थी खोती देखा चिलें तीनी ये बहुँ तारपडामा देखला मुत्तरबाउंगो विश्रीवदला शेखानोगी और इती मोत जिनी शोरोभ होलें ये बहुँ तारपड तीनी एई बिशाइटी नी एक वड़ शोरोभ होलचिन तीनी बोलचन हिंग्षा बांदावा उत्तों तो जोरोडी की बोलन राज़पाल शोनाब आपने जेखे As Governor, it is my bound and duty to see that the orders of the court are implemented by all the functional means in letter and spirit I would like to go to the field, interact with the victims and understand for myself what is the real ground-level situation Yes, I would like to be a ground zero Governor so far as this election violence is concerned the politics of murder yes the politics of threat has to go it will go we will implement in the eternal spirit the order is given by the honourable high court which is a quintessence of the spirit of democracy which is enshrined in the constitution of India this is a challenge to the constitution of India this is a challenge to democracy this is a challenge to the people of India this can never go never go like this this has to end those who are supposed to be sentinels of democracy should not become the sound of the death knell of democracy what is happening in the field is very very disturbing the present trend will be reversed and there will be peace and harmony in society this is a challenge to the people of India ये बंग ताई तीनी शोमोस्तो जाएगे नीजेगे पुरो विशोयती खोती देखता चान। इमोरत आमाले शॉंगे रचान जाइफोलाई ने विचेपी रज्जी शुमभपती शुकांतो मोजुम्दार। शुकांतो भब आपने के शागोत रिपाब्लिक बांगला है। राचे हिंग्षा ने फेश स्वाड़ बोलन राज्जोपाव तीनी बोल्चेंजे हिंग्षा बंदवा उत्तों जोड़ोडी। भारत बर्षे ताथा तोस्रीमंगे नागोरिक देर के दिये थे। अधिकार रोख टाइक्तों ओनार हाते परे ओनार घारे फेडाइक्तों। एबंग शाववगभवे जेधाने हिंग्षा आपोस्रीमंगे निर्भाज़ाने शुछाते। अधिके नाई बराबरे रितिहाज भोशेज एज एजनाने हिंकार जोईटे। वोग एभारोशे ही कटना अपरा आखुष कोर लांगे है मानुषे तीवान चोले गारा है तो गुले मानुषे तीवान चोले गारा है ताहार ही अब्जार्वेशन एक्पाम शाठीक अधिके नाई बराबरे रितिवान चोले गारा है तो गुले मानुषे तीवान चोले गारा है पूँछे दिवान चोले मानुषे तीवान चोले गारा है पूँछे तीवान चोले मानुषे तीवान चोले गारा है पूँछे तीवान चोले मानुषे तीवान चोले गारा है पूँछे पूँछे तीवाने चोले मानुषे तीवान चोले गारा है शेही जाएगाए शोरोब भोलें राज्योपाल सीवी आनन बोस्ट राज्चे हिंग्षा निये फेड शोरोब राज्योपाल तिनी बोलचने हिंग्षा बंधोबा उत्तोंतो जोरोरी पोस्टि मोंगे पोडिस्तिती गणतोंत्र येमंग शोंगभी थाने पोडिपपन थी नीजे गीए देखपो जाएगाए जाएगाए की पोडिस्तिते आक्रान तोदेशांगे कोथा बोलबो आम उटाइ बोलें राज्योपाल सीवी आनन बोल तबंधिरी पोलिश्कार बोलें जे विश्यटी उत्तोंतो ताथ पोर्च पोर्णो तिनी बोलचना मी ग्राउंड जीरो राज्योपाल होते चाए